जब मैं बड़ी हो रही थी तो मेरे माता पिता दोनों काम पर जाते थे और कई बार मैं अकेलापन और बहुत दुखी महसूस करती थी। हालाँकि मेरे माता पिता अपनी ओर से मुझे आराम महसूस कराने की कोशिश करते थे, मगर कई बार मैं अंदर से अकेलापन महसूस करती थी। तो जो भविष्य में माता पिता बनेंगे, हम ऐसा क्या करें कि हमारे बच्चे ऐसा महसूस ना करें? धन्यवाद।
भारत में ये पहली पीढ़ी है जहाँ महिलाएँ काम करने के लिए घर से बाहर निकली हैं, कोई प्रोफेशन चुनकर। वरना क्योंकि हम बड़े पैमाने पर एक कृषि प्रधान समुदाय थे, महिलाएँ बस घर के आसपास काम करती थीं और अगर वे खेत पर जाती थीं तो अपने बच्चों को साथ ले जाती थीं। तो हमेशा जैसे आप बतख और मुर्गी को देखते हैं, मुर्गी जहाँ जाती है चूजे भी वहीं भागते हैं, उसी तरह बच्चे हमेशा माओ के पीछे भागते रहते हैं। तो वो हमेशा अपना काम करती थी और साथ ही उन्हें संभालती थी, देखभाल भी करती थी और इसमें एक खास तालमेल होता था। मगर आज महिलाएँ दफ्तर या फैक्ट्री या किसी दूसरे कारोबार में जाती हैं, इसलिए वे अपने बच्चों को वहाँ नहीं ले जा सकती। ये बाहर कदम रखने वाली महिलाओं की पहली पीढ़ी है, इसलिए समाज में अब भी हमारे पास व्यवस्था, उचित व्यवस्था नहीं है जहाँ बच्चों की अच्छी देखभाल हो सके। अब तक समाज में वो सिस्टम, वो सुविधा, वो व्यवस्था नहीं आ पाई है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये जल्दी ही हो, क्योंकि ये बहुत जरूरी है। ये मायने नहीं रखता कि वो आपके माता-पिता हैं या कोई और, मगर बच्चों को एक प्रेम और परवाह के माहौल की जरूरत होती है।
It's very important, just putting nourishment into their.
सिर्फ उन्हें सही पोषण देना ही काफी नहीं है, उन्हें थोड़ी देखभाल, ध्यान की जरूरत होती है। कोई उन पर मुस्कुराए, कोई उनके साथ हंसे, कोई उनके साथ कुछ करे, खेले, ये बहुत जरूरी है, वरना बच्चे मानसिक तौर पर थोड़े से बीमार होकर बड़े होंगे। ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ बच्चों की मां को ही ऐसा करना चाहिए, मगर ऐसा करने के लिए एक समर्पित व्यक्ति होना चाहिए। बच्चे के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है। दुर्भाग्यवश इस समाज में हमारे पास अब भी ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है।